दोस्तो एक नया mystery infection इंडिया में कुछ state से report किया जा रहा है ये उत्तर प्रदेश में majorly पाया जा रहा है और साथी साथ असम में भी इसके cases देखने मिले हैं तो इसमें जो symptoms हैं काफी commonly इनको malaria, dengue, chicken gunia जैसे ही symptoms देखने मिल रहे हैं जो कि monsoon महिने में common होता है तो इस वज़े से doctors इसको easily detect भी नहीं कर पा रहे हैं तो क्या है ये mystery infection आईए आज इसके बारे में चर्चा करते हैं तो दोस्तो इसे पहले आगे बढ़ूँ आपको बता देता हूँ मिरा नाम के इंजल चौदर ही है आप मुझसे मेरे telegram चैनल पर जुड़ सकते हैं जहाँ पर lecture के उपरां आपको आज का एक सवाल दिखा देता हूँ तो आप अपना answer मुझे comment section में बता सकते हैं क्या answer है इस सवाल का इस लेक्चर के उपरांत आप pretty sure आप easily कर पाएंगे तो दोस्तो न्यूज में क्या है न्यूज में है across states इन इंडिया यूपी असम पास्ट में हिमाचल याने कुछ वैसे ही symptom जूकि chicken gunya डेंगू में पाए जाते हैं वही symptom देखने मिल रहे हैं पर जब doctor डेंगू chicken gunya की treatment करते हैं तो उनको असर नहीं होता क्योंकि कारण है दोस्तो इनको chicken gunya या डेंगू नहीं है इनको जो बिमारी है वो है scrub typhus तो यह क्या बिमारी है आईए या जिसके बारे में चर्चा करते हैं तो दूस्तों यह report हो रहा है यह case मत्हुरा से पिरोजाबाद से मैनपूरी से और Assam and हिमाचल प्रदेश में कम केसे हैं तो आईए आज इसी scrub typhus के बारे में जानते हैं तो scrub typhus इसको bush typhus भी कहते हैं एक बिमारी है जो की एक बैक्टिरिया का नाम है और यंशिया सुच्सु गामूशी तो जपैन में 1930s के आसपास यह पहली बार बैक्टिरिया आईसोलेट करके पाया गया था यह बिमारी होती है तब से इसका नाम है और यंशिया सुच्सु गामूशी यह infection bites of infected chiggers के दवारा होता है याने दोस्तों कीड़े हैं घुन जैसा आप देखें तो उसके जैसे यह कीड़े हैं तो उसके काटने से होता है तो यह larval mite क्योंकि बड़ा वाला जो होता है वो नहीं काटता है तो adult chiggers इनको chiggers कहते हैं यह जो आप फोटो में देख रहे हैं यह आप इस आर चिगर तो अड़ल चिगर बा chiggers है यही बाइट करता है और इसमें यह bacteria orientia suxu gamushi हो सकता है यह vector है इस bacteria का और इस प्रकार से crumb typhus बिमारी हो सकती है तो यह mites का मिलते हैं आप लोगों ने देखा होगा घास में, grassy areas में, forest में, field में, lawn में, lake में, stream में हर जिगह देखने मिलते हैं तो यह बिमारी दे रहे और इस बिमारी के काफी बहानक सिम्टम्स हैं, तो यूजुली काटने के 10 दिन बाद, जब ये कीडा काटता है, बेबी इंसेक्ट जब काटता है, उसके 10 दिन बाद infection देखने मिलता है, तो 10 दिन के बाद fever होता है, चिल होता है, चिल स्याने आपको कापते हैं, जैसे malaria में जो site होता है, जहाँ पर काटा है, वहाँ पर जहाँ पर कीडे ने काटा है, उस जगा पर आप देखें, तो इस तरीके का scar भी देखने मिलता है, उस site पर, तो वो dark हो जाता है, इसी को scar कहते हैं, E-S-C-H-A-R, इसके सिवा, mentally भी आपको impact हो सकता है, confusion हो सकता है, कई cases में कु आप देखें, तो अन ये vector bond disease जैसा है, इसी वह जैसे doctor, अब तक यहाँ पर डिंगू, चिकन गुनिया की treatment दे रहे थे, और समझ नहीं आ रहा था, आखिरकार patient को हुआ क्या, इसलिए mystery disease, mystery disease के नाम से फैलने लगा, तो अब ये mystery solve हो चकी है, तो treatment क्या है, treatment है दोस्तो, एक antibiotic doxycycline, ये doxycycline आप दे दे, और ये किसी भी age के person को दिया जा सकता है, तो ऐसी कोई बात नहीं है, कि इस फैलने को ही दे सकते हैं, तो ये चिगर बाइट के बाद, जैसे ही symptom आने शुरू हो गए, ये antibiotics देना शुरू कर दें, लेकिन एक चीज का ध्यान रखें, symptom आने के स अरली treatment स्टार्ट करनी आउशक है, तो ही early recovery भी होगी, तो ज्यादा दिन इंतजार नहीं करना है, doxycycline स्टार्ट करवा देना है, तो अब doctors को भी ये समझ आ गया है, globally देखें दोस्तों कोई नहीं बिमारी नहीं है, नहीं है कोई ऐसी बिमारी है, जो कि भारत में पहली ब पर मिल रही है, past में, Southeast Asia like Indonesia, Eastern Asia like China, Japan, Northern Australia, इन इलाकों में बहुत common है, दिकत यह है दोस्तों कि इसकी कोई vaccine नहीं है, तो इस वज़े से infection हो जाए, तो antibiotic doxycycline लेना पड़ता है, और best है कि इस प्रकार के जहां पे infected triggers हो सकते हैं, उन इलाकों में पूरे कपड़े पहन के जाए specially बच्चों को, और नंगे पाउं ना जाएं, जूते पहने, covered रखें, so that ये bites avoid किया जाया जा सके, इन infected triggers के द्वारा, उसलिए आगे बढ़े, आज का सवाल देख लेते हैं, तो सवाल था दोस्तो, scrub typhus के context में, तो आप से पूछा जा रहा था, scrub typhus के context में, जिस बिमारी एंसर दे सकते हैं, comment section में, पॉस दबा सकते हैं, I hope आप लोगोंने answer दे दिया है, तो दोस्तो, answer is C, both 1 and 2, दोनों ही statement सही है, ये bacterial disease है, yes, कौन सी bacteria है, कौन से bacteria से होता है, तो आपको बताया है, orientia, susugamushi, एक bacteria है, जिससे ये बिमारी होती है, तो बिलकुल bacterial है, 37 vector bond भी है, बि material भी है, तो आपको ये चीजें याद रखनी है, तो दोस्तो, ये बिमारी इस वक्त UP, Western UP में common है, and past में, हिमाचल प्रदेश में भी देखने मिली है, and इंडिया के इस time पे, monsoon वाला जो season होता है, उसी time में ये बिमारी देखने मिलती है, तो ऐसा भी देखा गया है, कि डॉ क्योंकि अब news में आ गया है, तो best होगा, आप इसके बारे में depth में जाने, इसको अच्छे से समझें, तो दोस्तो, I hope आपको आची class पसंद आई हो, तो जब भी an academy आए, use the code KC10, क्योंकि इससे आपको 10% off नहीं मिलता, best mentorship मिलेगी, direct hand holding मिलेगी, best notes मिलेंगे, और जो guidance है, व बहुत सारी free special classes है, आप देख सकते हैं, तो आज भी होने वाली है, रोज होती है, कुछ free special classes होती रहती है, तो quality को हम question wise, MCQs के तुरू discuss कर रहे हैं, तो इस सारी upcoming live special classes है, बहुत सारी recorded special classes है, environment, geography, science and tech, सभी कुछ covered आपको मिलेगा, जरूर जाएं इस profile के तुरू मुझे follow करे तो इस तो नया feature भी आ गया है, raise a hand, तो इसमें आप अपने favorite educators से हाथ उठा के सवाल पूछ सकते हैं, voice get through, and offline में भी ऐसी facility नहीं होती, जो आपको हम online पर दे रहे हैं, तो इंडिया के best educators समाई साथ जुड़े हुए हैं, और हम UPC CAC 3-in-1 offer भी run कर रहे हैं, तो एक बार आप इतने भी courses हैं, सारा का सारा program आपको available हो जाएगा, तो इन academy notes भी आपकॉम दे रहे हैं, 10,000 रुपे की कीमत की loan भी provide कर रहे हैं, दो मंत की subscription भी है, तो केसी 1-0 code का इस्तमाल करें, दोस्तो दो साल की iconic subscription की कीमत है, 1,4,155 रुपे, and दो साल की प्लस की कीमत है, 64,800 रुपीज जब भी आएं, use the code KC10, यह सारे cost KC10 के discount के बाद हैं, दोस्तो ऑप्शनल subscription की कीमत है, 1 साल की 24,750 रुपे, UPSC combat भी हम run कर रहे हैं, KC10 code का इस्तमाल करें, 4 करोड रुपे की scholarship prize है, यह भी available है, 1 सप्टेंबर से नए batches start हो रहे हैं, आप देख सकते हैं, तो इनका हिस्सा ब दी है, 1 सप्टेंबर से 31 मार्च तक हम batch courses run कर रहे हैं, जिसमें आपको comprehensive तरीके से prelims and mains के लिए ready किया जाएगा, 1 अप्रिल से 31 में तक आपको हम prelims specific पढ़ाई करवाएंगे, तो prelims score booster होगा, PT 65 courses होगे, और 5 जून में आपको prelims देना है, तो इसके बाद आपको 5 दिन के बा हर एक दिन का हिसाब है, वैसे ही दोस्तों कर आप दो साल के लिए रहे हैं, तो दो साल के लिए भी हमने batch courses बनाए है, तो proper तरीके से अपकी journey prepare हो चुकी है, तो पहले तो अपकी basic NCRT courses run करवाएंगे, फिर beginner to advanced level background and wisdom nugget classes है, वो cover करवाएंगे, फिर prelims and mains के comprehensive course है, फिर mains के special course है तो पर 500 main series होगा, फिर वापस prelims के पहले prelims crash course होगा, current affairs round up होगा, फिर आप प्री देंगे में या जून 2023 में, उसके बाद mains crash course run करेंगे, तो that आप September में mains अच्छे से दे सकेंगे, तो दोस्तों I hope आपको काफी फायदा हुआ, जब भी an academy आए, user code KC10, thank you so much for joining, have a great day.